नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ANUNIVERSE22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ casting Defects के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि Casting Defect होते क्या हैं, जब मोल्डिंग प्रोसेस में किसी भी इर्रेगुलरिटी के कारण कोई भी डिफेक्ट आता है वो Casting Defect कहलाता है। और Casting Defect कुछ ऐसे भी हैं जिसको हम टॉलरेट कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे डिफेक्ट भी हैं जिन्हें हमें एलिमिनेट करना पड़ता है एक प्रॉपर मोल्डिंग प्रैक्टिस को अपनाकर, या फिर उसको रिपेयर कर सकते हैं कुछ मेथड जैसे वेल्डिंग या फिर मेटलाइजेशन को यूज़ करके। अब हम बात करते हैं कि जो Casting Defect हैं वो मेनली सैंड कास्टिंग में किस प्रकार के Casting Defect हैं जो इंड्यूस होते हैं। तो जो Casting Defect है इसको हमने चार कैटेगरीज में इसको कैटेगराइज किया है। सबसे पहला है gas defects, उसके बाद moulding material defects, pouring metal defects, metallurgical defects. अगर हम gas defects की बात करें, ये gas defect ऐसे होते हैं जब हमारे मोल्ड में जो गैस पासिंग टेंडेंसी है वो कम हो जाती है, या फिर कह सकते हैं कि जो वेंटिंग है वेंटिंग कम हो जाती है, या मोल्ड की जो परमेबिलिटी है वो कम हो जाती है, क्योंकि जो मोल्ड की परमेबिलिटी है वो हाई मॉइस्चर के कारण कम होती है, या फिर जब जो ग्रेन साइज़ हम यूज़ करते हैं सैंड का, अगर उस वो फाइन है तब परमेबिलिटी कम होती है, ज़्यादा अमाउंट में क्ले का यूज़ करते हैं तब परमेबिलिटी कम हो जाती है, या फिर जब मोल्ड की एक्सेसिव रैमिंग की जाती है उससे भी परमेबिलिटी कम हो जाती है। इसके अतिरिक्त अगर हम कोई इम्प्रॉपर डिज़ाइन कास्टिंग का यूज़ करते हैं तब भी ये समस्या पैदा होती है। तो बहुत सारे कारण हैं और उन कारण के आधार पे gas defects को फर्दर कैटेगराइज किया गया है, जिसमें blow holes और open blow होते हैं, air inclusion होता है, pin hole porosity होती है, या फिर श्रिंकेज कैविटी होती है। अगर मैं वन बाय वन आपसे इसके बारे में डिस्कस करूं, जो blow hole और ओपन ब्लोज हैं ये तब होते हैं जब मोल्ड या फिर कोर में कुछ मॉइस्चर रह जाता है, और एक प्रकार से ये स्फेरिकल होते हैं, इलोंगेटेड कैविटीज़ होती हैं, और ये कास्टिंग के अंदर या कास्टिंग के सरफेस पर हो सकती हैं। अगर कास्टिंग के अंदर होती हैं तो उसको blow hole कहते हैं, अगर कास्टिंग के सरफेस पे होती हैं तो उसको open blow कहते हैं। तो कह सकते हैं कि मोल्टन मेटल की हीट के कारण मॉइस्चर स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है, और जब स्टीम का कुछ पार्ट कास्टिंग में फंस जाता है, इंट्रैप्ट हो जाता है, तो blow hole बनते हैं, और जब यह सरफेस पर पहुंचती है तो open blow बन जाते हैं। तो लोअर वेंटिंग और लोअर परमेबिलिटी के कारण ये सब होता है। अगर हम बात करें air inclusion की, air inclusion का मतलब ये होता है कि जब हम फर्नेस में मोल्टन मेटल के द्वारा एटमॉस्फेरिक और कुछ दूसरी गैसेज एब्जॉर्ब हो जाती हैं, क्योंकि मोल्ड में मोल्टन मेटल के फ्लो के दौरान लेडल में या फिर फर्नेस में मोल्टन मेटल के द्वारा एटमॉस्फेरिक और कुछ दूसरी गैसेज एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं और जब ये गैसेज बाहर नहीं निकल पाती और कास्टिंग के अंदर ही फंस जाती हैं और कास्टिंग को वीक बना देती हैं, तब air inclusion होता है। तो यह भी हाई पोरिंग टेम्परेचर के कारण होता है, पुअर गेटिंग सिस्टम के कारण होता है। अगर हम इसको ठीक करने की बात करें, रेमेडीज़ की बात करें, अगर प्रॉपर हम पोरिंग टेम्परेचर का यूज़ करें तो इसको दुरुस्त किया जा सकता है। और इम्प्रॉपर गेटिंग प्रैक्टिस को हम ना यूज़ करें, गेटिंग प्रैक्टिस को अगर इम्प्रूव किया जाए टर्बुलेंस को कम करके, तब भी इससे निजात पा, पाई जा सकती है। pin hole porosity, ये एक ऐसा डिफेक्ट होता है कास्टिंग में जो पिन होल की फॉर्म में होता है, इसको हम गैस पोरोसिटी भी इसको बोल देते हैं। मेनली जब मोल्टन मेटल में हाइड्रोजन होती है तो हाइड्रोजन के कारण यह डिफेक्ट आता है, क्योंकि जब सॉलिडिफाइंग मेटल को हाइड्रोजन छोड़ती है तो उस दौरान वहाँ पर बहुत ही स्मॉल डायामीटर के और लंबे पिन होल बनते हैं, जो गैस जब वहाँ से निकलती है उसके पाथ को इंडिकेट करते हैं। और इस टाइप के जो पिन होल हैं उनकी वजह से कहते हैं कि ये तभी होते हैं जब हमारा हाई ऑपरेटिंग प्रेशर के अंडर फ्लूइड का लीकेज हो जाता है। तो ये भी ज़्यादा पोरिंग टेम्परेचर के कारण होता है, जब मेटल चार्ज में गैस डिज़ोल्व हो जाती है या फिर कम फ्लक्स हम यूज़ करते हैं या फिर ज़्यादा मॉइस्चर या लो परमेबिलिटी हो, लो परमेबिलिटी होती है, तब ये हो सकता है। तो इसकी रेमेडीज़ यही है कि आप फ्लक्स प्रोपोर्शनल को ज़्यादा कर दें, मॉइस्चर को कम कर दें, परमेबिलिटी को ज़्यादा कर दें, और ये बहुत सारी रेमेडीज़ हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद है श्रिंकेज कैविटी। जब कास्टिंग में मोल्टन मेटल की सॉलिडिफिकेशन होती है उस दौरान जब लिक्विड श्रिंक करता है, लिक्विड श्रिंक करता है, सिकुड़ जाता है, तो उस दौरान ये श्रिंकेज कैविटी होती हैं। तो इससे कंपनसेट करने के लिए हम लिक्विड मेटल की प्रॉपर फीडिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये होता है फॉल्टी गेटिंग और राइजरिंग सिस्टम के कारण, इम्प्रॉपर चिलिंग के कारण। तो अगर हम इसके ठीक करना है तो वही है कि प्रॉपर कास्टिंग डिज़ाइन हम यूज़ करें, लिक्विड मेटल की प्रॉपर फीडिंग करें। उसके बाद जो moulding material defects होते हैं, अगर हम बात करें कि moulding material defect क्यों होते हैं, किस आधार पे होते हैं, क्योंकि इसको हमने कैटेगराइज किया है metal penetration में, cuts and washes में, fusion में, runout, rat tails and buckels में, swell और drop, ये इसके फर्दर कैटेगराइजेशन है। तो इसके जो कारण रहते हैं उसमें सबसे पहला तो ये है कि जब मोल्टन मेटल का इरोजन हो जाता है, जो मोल्डिंग सैंड है उसका इरोजन हो जाता है मोल्टन मेटल के द्वारा, जो फ्लो करता है मोल्टन मेटल उसके द्वारा मोल्डिंग सैंड का जो इरोजन होता है वो metal penetration कहलाता है। कट्स और वाशिस की अगर हम बात करें, जब मोल्टन मेटल सैंड ग्रेन के बीच में एंटर कर जाता है और उस दौरान जो हमें रफ कास्टिंग सरफेस मिलते हैं तो वो हमारे कट्स और वॉशेस कहलाते हैं। अगर fusion की बात करें, fusion का मतलब होता है कि जब मोल्टन मेटल के साथ सैंड ग्रेन फ्यूज़ हो जाता है तो इससे क्या होता है कि हमें ब्रिटल या ग्लासी अपीयरेंस की कास्टिंग सरफेस मिलती है। runout की बात करें कि जब मोल्ड से मोल्टन मेटल लीक हो जाता है वो runout कहलाता है। अगर हम बात करें swell, अगर हम बात करें swell की, तो swell में क्या होता है कि ये बेसिकली मेटालोस्टेटिक फोर्स फोर्सेस के इन्फ्लुएंस के कारण होता है, क्योंकि जो मोल्ड वॉल होती हैं वो मूव करती हैं बैक बैक थोड़ा सा पीछे वो मूव करती हैं, जिसके कारण swell होता है और ये swell जो कास्टिंग के डायमेंशन में होता है। अगर हम बात करें drop की, drop में बेसिकली क्या होता है कि जो मोल्डिंग सैंड है उसमें जो लूज़ मोल्डिंग सैंड है वो कोप सरफेस पे से के, के ऊपर से drop हो जाता है, वहाँ से गिर जाता है और मोल्ड कैविटी में आ जाता है, जिसके कारण drop डिफेक्ट आता है। उसके बाद जो pouring metal defects है, pouring metal defect में दो ही तरह से हमने आपको बताया कैटेगराइज, मिस रन्स हो सकता है, cold shut हो सकता है और एक slag inclusion हो सकता है। जो मिस रन है इसका मतलब ये होता है कि जब हमारा जो मेटल है वो मोल्ड कैविटी को पूरी तरह से फिल नहीं करता और उसके कारण कुछ अनफिल्ड कैविटी रह जाती हैं, तो उससे जो डिफेक्ट आता है वो मिस रन कहलाता है। अगर cold shut की बात करें, इसमें क्या होता है कि जो मोल्टन मेटल की दो मेटल स्ट्रीम्स होती हैं और जब वो मोल्ड कैविटी में आपस में मिलती हैं तो वो पूरी तरह से एक दूसरे के साथ फ्यूज़ नहीं होती, इसके कारण हमारा जो cold shut डिफेक्ट आ जाता है। slag inclusion, slag inclusion का मतलब है कि जब मोल्ड कैविटी में अगर स्लैग एंटर कर जाता है और उसके एंटर करने से जो कास्टिंग है वो वीक हो जाती है और वो कास्टिंग के सरफेस को स्पॉइल कर देती है, ख़राब कर देती है, तो वो slag inclusion कहलाता है। उसके बाद है मेटालर्जिकल डिफेक्ट्स। ये दो तरह के हैं, हॉट टीयर्स और hot spot. मतलब कि जो मेटल की अगर स्ट्रेंथ कम है, क्योंकि मेटल जो होता है हायर टेम्परेचर पर उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है और उससे अनवांटेड कूलिंग स्ट्रेस इंड्यूस होती है, जिसके कारण कास्टिंग का रप्चर होता है और वही hot tear कहलाता है। अगर हम hot spot की बात करें, hot spot basically chilling of casting के कारण ये होता है। एक ऐसा डिफेक्ट है जो कास्टिंग की चीलिंग के, चीलिंग क्या होता है, बहुत ज़्यादा ठंडा होने के कारण फास्ट कूलिंग हम बोल सकते हैं।
तो ये कुछ ऐसे डिफेक्ट हैं जो कास्टिंग में आ सकते हैं। चार कैटेगरी हमने बात की, gas defect, moulding material defect, pouring metal defect और मेटालर्जिकल डिफेक्ट। उनकी फर्दर कैटेगराइजेशन आपके साथ डिस्कस की। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि बहुत सी रेमेडीज़ हमें करनी पड़ती हैं डिफेक्ट को दूर करने के लिए, लेकिन कुछ डिफेक्ट की जो रेमेडीज़ होती हैं वो किसी दूसरे डिफेक्ट के कोजेज भी हो सकते हैं, मतलब उन रेमेडीज़ के कारण कोई दूसरे डिफेक्ट आ सकते हैं। इसलिए फाउंड्री इंजीनियर के लिए यह ज़रूरी हो जाता है कि वो कास्टिंग को अच्छी तरह से एनालाइज करे, फाइनल एप्लीकेशन को ध्यान में रखते हुए, तभी प्रॉपर मोल्डिंग प्रोसीजर को फॉलो करे, जिसके कारण हम जो मोस्ट अनडिज़ायरेबल casting Defect है उसको कम कर सकते हैं या फिर एलिमिनेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया क्लासिफिकेशन ऑफ casting Defects के बारे में, और हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इन सभी डिफेक्ट्स को विस्तार पूर्वक आपके साथ डिस्कस करेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और anuniverse22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।